स्वागत है आप सभी का space IAS academy के इस ऑनलाइन प्रोग्राम में। और आज हम लोगों का विषय है अवधी भाषा का साहित्यिक भाषा के साहित्यिक रूप में किस प्रकार से भाषा का विकास हुआ, किस प्रकार साहित्यिक रूप से ये भाषा आगे बढ़ी, इस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। अवधी भाषा, आज हमारा जो विषय है वो अवधी भाषा पर है। इसका साहित्यिक विकास कैसे हुआ, साहित्यिक विकास, ठीक है। तो ये आज हमारी चर्चा का विषय रहेगा कि अवधी भाषा जो है उसका साहित्यिक विकास कैसे हुआ। इसकी पृष्ठभूमि देख लेते हैं कि किस प्रकार से, कहाँ से अवधी भाषा के बीज कहाँ से दिखाई देते हैं साहित्यिक रूप से। देखिए, साहित्यिक का मतलब क्या है? एक चीज है भाषा, एक चीज है बोली। सामान्यतः अगर जनमानस के आधार पर देखा जाए तो दोनों चीजें ही समान है, इसमें कोई कहीं भी अंतर नहीं है, क्योंकि बोली ही परिष्कृत होकर के भाषा बनती है। जो बोलियां होती हैं यही जब साहित्य का रूप धारण कर लेती है, ये कहिए कि जैसे जो अंतर एक सामान्य व्यक्ति में है और एक प्रतिभा संपन्न व्यक्ति में जो अंतर है, जो दो लोग अगर आपके सामने खड़े हों, एक सामान्य जनसाधारण व्यक्ति हो और एक प्रतिभा संपन्न हो, उन दोनों के मध्य जो अंतर होता है वही अंतर आप कह सकते हैं कि भाषा और बोली में होता है। तो भाषा का मतलब होता है कि बोली का परिष्कृत रूप या वह चीज कि जिसको हम साहित्य के स्तर पर जिसका उपयोग हो और फिर वो बोली भाषा के आधार पर साहित्य का सहारा लेकर के एक बृहद क्षेत्र में जिसका उपयोग हो या एक बृहद क्षेत्र में जानी जाने लगे, तो वही चीज भाषा बोली जो है भाषा का रूप धारण कर लेती है और साहित्य के आधार पर वही बोली भाषा के रूप में देखी जाती है। तो यहाँ हम जैसे देखें कि जो बोली है, तो अवधी बोली है, ये कहाँ से निकली है। इससे पहले वाले जो क्लासेस थी उसमें हम लोगों ने देखा था, चर्चा की थी अपभ्रंश अवहट्ट की, तो वहां हमने उससे उसके संदर्भ में हमने बताया था कि मागधी और अर्धमागधी दो चीजें बताई थी, शौरसेनी बताई थी। तो जो अर्धमागधी की का चरण है, अर्धमागधी की जो Hindi, पूर्वी Hindi, अर्धमागधी की जो पूर्वी Hindi की बोलियां थी उसमें विशेषकर तीन बोली थी, एक छत्तीसगढ़ी, बघेली और अवधी। तो उसी से ये अवधी का विकास माना जाता है। यहीं से हम अवधी भाषा को देखते हैं। अर्थात अर्धमागधी की जो पूर्वी Hindi है उसी से अवधी भाषा अवधी बोली, अवधी भाषा को देखा जाता है। अब अगर बात करें अवधी भाषा के संदर्भ में कि अवधी भाषा का उद्भव कैसे हुआ, देखिए विकास की कोई जो यात्रा है, इससे पहले भी हम लोगों ने चर्चा की कि भाषा के किसी भी संदर्भ में जब हम बात करेंगे कि कोई भाषा का विकास कैसे हुआ, कोई भाषा किस प्रकार आगे बढ़ी, तो भाषा क्या है? देखिए भाषा के विभिन्न चरण होते हैं, भाषा के विभिन्न चरण होते हैं। इन्हीं अलग अलग चरणों से होकर के कोई बोली भाषा का रूप धारण करती है और साहित्यिक जगत में प्रवेश पाती है, और उसी के आधार पर फिर ये अपनी एक लंबी यात्रा के साथ साथ साहित्य में स्थान पाते हुए अपने विकास पे आती है। तो इसी प्रकार यहाँ भी आप देखेंगे कि जो अवधी भाषा है इसके भी अनेकों चरण हैं। इसका उद्भव कहाँ से माना जाता है? हालांकि अगर इसको देखा जाए तो ये प्राकृत पैगलम से लेकर के, प्राकृत पैगलम, अशोक के अभिलेख, अशोक के अभिलेखों में भी अवधी भाषा के तत्वों का समावेश मिलता है। अवधी भाषा के तत्वों का समावेश देखा जाता है, अवधी भाषा के तत्वों का समावेश देखा जाता है। इसके अलावा भी उक्ति व्यक्ति प्रकरण, ये पंडित उक्ति व्यक्ति प्रकरण रचना है पंडित दामोदर दास की। इन सबके आधार पर देखा जाए तो यहाँ से अवधी भाषा के तत्वों का समावेश इन चीजों में मिलता है कि जो हमने पहले, काफी पहले हमने प्राकृत पैगंबरम की बात की थी, अशोक के अभिलेखों में भी अवधी भाषा के कुछ तत्वों को देखा जाता है। तो जब बात करें इसके उद्भव की कि इसका उद्भव कहाँ से माना जाता है, तो ये कोई इतनी, ये देखिए इसको हटा देते हैं। तो जो अवधी भाषा है इसकी विकास की प्रक्रिया को देखते हैं, उद्भव कहाँ से आया, किस प्रकार इसका विकास हुआ।
तो पहले हमने देखा अर्धमागधी की जो पूर्वी Hindi से अवधी भाषा आई। फिर इसका उद्भव देखा जाए तो इसके जो क्षेत्र हैं, क्षेत्र के आधार पर इसका अगर विभाजन देखा जाए तो जो उत्तर प्रदेश भौगोलिक क्षेत्र अगर इसका उद्भव देखा जाए तो जो उत्तर प्रदेश का अवध क्षेत्र वर्तमान जिले अगर इसमें देखे जाएं तो बाराबंकी, हरदोई, लखीमपुर खीरी, बहराइच, प्रतापगढ़, अयोध्या, उन्नाव आदि और भी जिले हैं, और भी कई जिले हैं। इन क्षेत्रों में, इन जिलों में वर्तमान में देखा जाए तो अवध क्षेत्र से अवधी भाषा को अगर भौगोलिक रूप से देखा जाए तो अवध क्षेत्र ये कहाँ है? ये उत्तर प्रदेश के का जो अवध क्षेत्र है, उत्तर प्रदेश का ये अवध क्षेत्र बाराबंकी, लखीमपुर खीरी, बहराइच, प्रतापगढ़, अयोध्या, उन्नाव आदि जिलों के अंतर्गत ये क्षेत्र पड़ता है, जहां से अवध भाषा का विकास माना जाता है। अर्थात यह है वो भौगोलिक क्षेत्र है जिसके आधार पर जहां से अवधी भाषा का विकास हुआ है। तो आप अपने आंसर में लिखेंगे कि पहला कोड करेंगे कि अर्धमागधी पूर्वी Hindi से अवधी भाषा का विकास हुआ है, जिसके अंतर्गत अगर इसके भौगोलिक क्षेत्र में, इसका भौगोलिक क्षेत्र उत्तर प्रदेश के अवध क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले बाराबंकी, लखीमपुर खीरी, बहराइच, प्रतापगढ़, अयोध्या, उन्नाव आदि जिलों के संदर्भ में देखा जाता है। तो यह हुआ इसका भौगोलिक क्षेत्र। अब अगर देखा जाए इसके उद्भव को, यहाँ से जो अवध क्षेत्र है इसका एक नाम अवधी भाषा के अलावा कौशल भाषा भी इसको कहा जाता है, कौशली भाषा, कौशली। ये क्यों? क्योंकि इस क्षेत्र को कौशल क्षेत्र के आधार पर इसका एक नाम कौशली भाषा या कौशली अवधि क्षेत्र और कौशली अवधि भी कहा जाता है। हालांकि अवध क्षेत्र के आधार पर ही अगर साहित्यिक वैज्ञानिकों के आधार पर देखा जाए, जो भाषा के वैज्ञानिक हैं, हिंदी साहित्य के जो भाषा वैज्ञानिक हैं, उन्होंने अवध क्षेत्र के आधार पर ही अवध भाषा का नामकरण उचित माना है, या ये कहिए इसी को सारगर्भित अपनी स्वीकृति प्रदान की है कि इसका अवध क्षेत्र के आधार पर ही इसका नामकरण अवध भाषा या अवधी भाषा पड़ा। दूसरी चीजें, अब अगर देखा जाए तो इसका विभाजन जो किया जाता है इसको दो तरीके से विभाजित करके देखा जाता है। इसकी जो अपनी विकास यात्रा है वो दो तरीके से देखा जाता है। देखिए, जो प्रश्न है तो आपकी परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जाने की संभावनाएं हैं वो अभी तक तो पूछा गया है। जो अगर पीछे आप देखें तो अवधी भाषा का साहित्यिक विकास किस प्रकार से हुआ है, इसकी समीक्षा कीजिए या इसकी चर्चा कीजिए कर पे प्रश्न आया हुआ है कि अवधी भाषा का साहित्यिक विकास। तो साहित्यिक विकास देखिए, भाषा के संदर्भ में कोई भी भाषा ना ही तो एकाएक पैदा होती है और ना ही एकाएक वो भाषा समाप्त हो जाती है। कोई भी भाषा विभिन्न चरणों से आकर के आगे प्रवेश पाती है और इसमें अनेकों प्रकार की चीजें जो हैं अनेकों चरणों में इसका विकास होता है और एक एक करके क्रमबद्ध तरीके से ये भाषा अपने स्तर पे आगे बढ़ती है। तो अगर साहित्यिक विकास इसका देखें तो सर्वप्रथम इसको दो भागों में बांट करके हम अध्ययन की दृष्टि से देख सकते हैं। एक है इसका साहित्यिक दृष्टिकोण और पहला है इसका ठेठ दृष्टिकोण। ये किस आधार पर है? ये ठेठ अवधि का प्रयोग यहाँ किया गया है, ठेठ अवधि, ठीक है। और यहाँ साहित्यिक अवधि, साहित्यिक अवधि, इस तरीके से इसको दो भागों में करके हम देख सकते हैं। ठेठ दृष्टि से यानी कि ठेठ अवधि के आधार पर और साहित्यिक दृष्टिकोण अर्थात साहित्यिक अवधि के आधार पर। अब ठेठ अवधि जो है इसमें विशेष रूप से हम देखते हैं ठेठ अवधि में, ठेठ अवधि इसको सबसे पहले अगर देखा जाए तो दाऊद की चंद्रायन, ये एक प्रेमाख्यान है, प्रेम पर आधारित एक रचना है दाऊद की। दाऊद के बाद अगर इसको देखा जाए तो कुतबन, कुतुबन मृगावती, कुतुबन की मृगावती से देख सकते हैं इसको। उसके बाद देखा जाए दाऊद के बाद कुतुबन और एक जायसी, जायसी तो आप लोग सभी जानते ही हैं। जायसी ने लगभग 14 रचनाएं हैं जिनमें से वर्तमान समय में 5, 6, 7 ही मिलती हैं। और इसमें विशेष रूप से जो पद्मावत है, पद्मावत ये इनकी रचना है। ठेठ अवधि में देखा जाए तो दाऊद को देख लीजिए, फिर कुतुबन को देख लीजिए और फिर जायसी को देख लीजिए। इनके आधार पे इन्होंने इन रचनाओं में जो वर्णन है, जिस भाषा का प्रयोग हुआ है, ये भाषा अवधी भाषा, अवधी भाषा का प्रयोग हुआ है, एकदम ठेठ अवधी का लेकिन प्रयोग हुआ है। और इसी कारण से जो जायसी हैं, अब ठेठ का कारण क्या है, ठेठ का या देशज का कारण क्या है? देखिए, जो जायसी हैं या दाऊद हैं या कुतुबन हैं, इन लोगों की भी अपनी एक पृष्ठभूमि है। वो क्या है कि कोई भी व्यक्ति, पहली बात तो ये जिस परिवेश में थे, जिस परिवेश में काम कर रहे थे, वो देशज परिवेश था और इनके पास अपना विशेषकर कोई संस्कृतनिष्ठ या वैसा कोई परिष्कृत ज्ञान इनके पास नहीं था। तो इन्होंने अपनी जिस क्लोज सोसाइटी से निकल के ये जहाँ काम कर रहे थे या जहाँ इन्होंने अपनी रचनाओं को लिखा और उस पर अपना संदर्भ प्रस्तुत किया भारतीय परिवेश में, तो इनकी रचनाओं में भारतीयता या भारतीय परिवेश तो दिखाई देता है, लेकिन इनकी रचनाओं में जिस पृष्ठभूमि के ये रचनाकार थे, दाऊद, कुतुबन और जायसी, उसकी भी झलक देखने को मिलती है। इसी कारण इनकी जो शैलियां हैं, जो इनकी रचनाएं हैं, इस्लाम में एक विशेष शैली होती है जिसको मसनबी शैली के नाम से जाना जाता है, मसनबी शैली। उस शैली का प्रभाव इन सभी रचनाओं में देखने को मिलता है। हालांकि इन्होंने अपनी जो रचनाएं हैं इसमें भारतीयता, विशेषकर पद्मावत में आप देख सकते हैं, ये भी प्रेमाख्यान है, प्रेम पर आधारित इनकी रचना है। मृगावती में भी और चंद्रायन में भी लोरिका और चंद्रा की प्रेम कथा का वर्णन है। तो इन्होंने जिस ग्रंथि को तोड़ने का प्रयास उस समाज में किया और भारतीयता या भारतीय परिवेश से ये प्रभावित रचनाएं अवश्य हैं, किंतु इन्होंने जो देशज प्रयोग यहाँ किए उसमें पूर्ण तरीके से ये कभी सफल नहीं हो पाए। इन रचनाओं पर मसनबी शैली या ये कहिए इस्लामिक प्रवृत्तियों का प्रभाव आराम से आप देख सकते हैं। और केवल यहीं तक इन्होंने इसको ठेठ अवधि, ये कहिए कि जो वहाँ के प्रचलन में ठेठ अवधि थी, उस भाषा का प्रयोग अपनी रचनाओं के संदर्भ में किया है। और इसके आगे अगर देखा जाए तो ये 1527 के बाद, 1527 के बाद साहित्यिक दृष्टिकोण में आगे बढ़ाएं तो जो रामचरितमानस तुलसीदास जी का लिखा हुआ है रामचरितमानस, उसी साहित्यिक दृष्टिकोण या साहित्यिक अवधि की संज्ञा प्राप्त होती है। वो किस लिए? जो रामचरितमानस है अवधि का रामचरितमानस, या यूं कहिए कि हिंदी साहित्य की जो कालजयी रचना या महाकाव्य है रामचरितमानस, रामचरितमानस तुलसीदास का, ये एक ऐसा महाकाव्य है जिसने अवधी भाषा को साहित्यिक भाषा के रूप में स्थापित करने में एक बड़ा योगदान दिया, साहित्यिक भाषा के रूप में स्थापित करने में एक बड़ा योगदान दिया। और यूं कहिए कि जो अवधी भाषा है उसको पूरे तरीके से स्थापित किया। तो जो ठेठ अवधि अभी तक चली आ रही थी, जो ठेठ अवधि थी दाऊद उस्मान और जायसी के संदर्भ में जो ठेठ अवधि थी, जो वहाँ ठेठ भाषा का प्रयोग हुआ था, जो देशज शब्दों का ज्यादातर प्रयोग था और फारसी शब्दों का, विदेशी शब्दों का ज्यादा प्रयोग था और साहित्य पे मसनबी शैली का जो प्रभाव था वो यहाँ पे टूटता हुआ दिखाई देता है। और रामचरितमानस के आधार पर अवधी भाषा के विकास में यूं कहिए कि चार चांद लग जाते हैं और अवधी भाषा को सही मायने में साहित्यिक दृष्टिकोण प्राप्त होता है। और उसके बाद इसकी दिशा इस प्रकार आगे बढ़ती है कि यहाँ से शुरू, यहाँ पे ये अवधी भाषा का एक चरम काल है रामचरितमानस के द्वारा, क्योंकि रामचरितमानस एक इस प्रकार का महाकाव्य है जिसके आधार पर आप अवधी भाषा को, बल्कि ये कहिए कि संस्कृत का अवधीकरण आप इसमें देख सकते हैं। संस्कृत का जो मूल भाषा संस्कृत का अवधीकरण ये कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर आप कहें कि संस्कृत भाषा का अवधिकरण रामचरितमानस के माध्यम से गोस्वामी तुलसीदास जी ने प्रस्तुत किया और सही मायने में अवधी भाषा को साहित्यिक विकास के रूप में अगर आप इसकी चरम सीमा को देखें तो जो सीमा हमने ठेठ अवधी से हमने शुरुआत जिसकी यात्रा की थी, वो यात्रा यहाँ आप आकर के अपने चरम विकास की ओर बढ़ चलती है और उसका सही विकास रामचरितमानस के माध्यम से हम देख सकते हैं। तो ये हुई इसकी विकास यात्रा। देखिए विकास यात्रा में अगर आप उठाएंगे, अगर प्रश्न इस प्रकार बन के आता है कि अवधी भाषा की साहित्यिक विकास, अवधी भाषा का साहित्यिक विकास पर चर्चा कीजिए, तो आप साहित्यिक विकास के संदर्भ में इतनी चीजों को बता सकते हैं। पहले आप बता देंगे कि किस प्रकार से ये प्राकृत, पहले आप बता दीजिए इसकी अवधी भाषा की किस प्रकार इसका जन्म कहाँ से होता है, कि अर्धमागधी से निकलती है। अर्धमागधी की जो पूर्वी Hindi बोलियां हैं उनमें से एक जो अवधी है वही इसकी अवधी भाषा का इसका मूल स्रोत है। और ये प्राकृत पैगलम से लेकर के अशोक के अभिलेखों में भी इसका वर्णन या इसके अवधी भाषा के तत्वों का समावेश देखने को मिलता है। और कौशल क्षेत्र के आधार पर इसे कौशली भाषा भी कहा जाता है। हालांकि वर्तमान समय में इसकी प्रासंगिकता को अगर देखें तो जो उत्तर प्रदेश का अवध क्षेत्र है, जिसमें पड़ने वाले जो जिले बाराबंकी, हरदोई, प्रतापगढ़, उन्नाव, अयोध्या, ये सारे जिले जो हैं आज वर्तमान समय में इसके अवध क्षेत्र को प्रदर्शित करते हैं और अवध क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। और अवध के आधार पर भी भाषा वैज्ञानिकों ने इसे अवध ही भाषा की संज्ञा दी है या इसको अवधी भाषा की संज्ञा प्रदान की गई है। अब उसके बाद देखें तो इसका विकास किस प्रकार से, तो ठेठ भाषा के अंदर ठेठ अवधि के आधार पर एक तो इसका विकास क्रम होता है, जो कि हमने दाऊद के बाद जायसी तक इसकी यात्रा पूरी की। दाऊद से लेकर के जायसी में किस प्रकार ठेठ शब्दों का इस्तेमाल किया गया, ठेठ शब्द वहां पे देखे गए और ठेठ अवधि की संज्ञा उसको दी गई है। उसके बाद साहित्यिक विकास की दृष्टि से देखें तो साहित्यिक दृष्टि के रूप में देखा जाए तो जो रामचरितमानस है उसका आप कोट करेंगे कि रामचरितमानस, हालांकि इसके अलावा भी रचनाएं हैं अवधी भाषा में जो हैं, तुलसीदास जी की भी रचनाएं हैं, इसके अलावा भी साहित्यकारों की रचनाएं, लेकिन रामचरितमानस अपने आप में एक ऐसा महाकाव्य है कि जब आप इसकी चर्चा कर देंगे और इसकी कुछ विशेषताओं को आप बता देंगे तो उसके बाद अन्य किसी और विशेषताओं को बताने की आवश्यकता नहीं रहेगी। तो रामचरितमानस है तो आप इसमें बताएंगे कि रामचरितमानस के आधार पर किस प्रकार साहित्यिक संज्ञा या कहिए अवधी भाषा की स्थापना और संस्कृत भाषा का एक तरीके से गोस्वामी तुलसीदास जी ने अवधिकरण किया और जो भाषा है वो ठेठ ना हो करके मूल रूप से संस्कृत से परिष्कृत, परिमार्जित हुई, संस्कृत से परिष्कृत हुई, ठीक है, और परिमार्जित हुई। और यहाँ पर क्या करके संस्कृत भाषा का जो है, जो तत्सम शब्द थे उन्हीं शब्दों का अवधिकरण किया गया और मूल शब्द जो संस्कृत के थे उन्हीं का प्रयोग इस प्रकार से उन्हें रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने इस प्रकार से अपनी अन्य रचनाओं में भी किया है, जिससे कि ये भाषा बहुत ही सरल, देशज, सहज, सरल हुई, देशज हुई, सहज हुई और बहुत मीठी बनी। ये भाषा कैसी बनी? बहुत मीठी बनी और जन लोकप्रिय हुई। और लोकप्रियता तो आप देख ही रहे हैं इसकी लोकप्रियता कैसी है। आज भी सामान्यतः सभी घरों में रामचरितमानस पढ़ी जाती है, सुनी जाती है और लोग इसको रखते हैं अपने घरों में। तो ये लोकप्रिय बनी। तो अवधी भाषा को की प्रासंगिकता को स्थापित करने में या साहित्यिक विकास की यात्रा में रामचरितमानस ये कहिए एक मील का पत्थर साबित हुई। अब इसकी कुछ विशेषताओं को देखा जाए कि हालांकि जो अवधी भाषा है इसकी क्या विशेषताएं हैं, किस प्रकार ये अन्य भाषाओं से अलग होती है, आखिर अवधी भाषा की मूल विशेषताएं क्या हैं। तो देखिए, कोई भी भाषा हो, भाषा चाहे कोई भी हो, जब हम उसके तत्वों की विवेचना करते हैं, जब हम उसके तत्वों को खोल के देखते हैं तो उसमें हम चार ही तत्वों को देखते हैं। एक तो हम उसकी देखते हैं इसकी ध्वनिगत विशेषता क्या है, ठीक है, दूसरा देखते हैं इसकी शब्दगत विशेषता क्या है, फिर देखते हैं इसकी व्याकरणगत विशेषता क्या है, या इसकी अर्थ के अंतर आधार पर देखते हैं। तो जो ध्वनिगत विशेषताएं हैं, शब्दगत और व्याकरणगत विशेषताओं के आधार पर हम सारी भाषाओं की विशेषताओं का विश्लेषण करते हैं। और भाषाएं चाहे अवहट्ठ हमने पढ़ी इससे पहले, हमने इससे पहले अपभ्रंश भी पढ़ा और हमने ब्रज भाषा को, हमने अपभ्रंश भाषा को भी पढ़ा। तो अभी हम जो पढ़ रहे हैं, जो ये हमारी अवधी भाषा है, इसके संदर्भ में भी देखेंगे तो इसके मूल मूल तत्वों को अगर देखा जाए तो उसके आधार पर हम आसानी से देख सकते हैं कि ऐसी कौन कौन सी विशेषताएं हैं जो अवधी भाषा को अन्य भाषाओं से अलग कर देती हैं। देखिए, अगर इसकी हम बात करें व्याकरणगत विशेषता में, तो पहले हम इसकी संज्ञा की बात कर लें, सर्वनाम की बात कर लें। देखिए, कोई भी प्रश्न आप हल करें और विशेषताओं की बात करें तो सभी प्रश्नों का उत्तर देने के लिए मूल हेडिंग जो है वो आपके सेम रहेंगे, इसके अंदर जो अंतर है उसको आपको केवल इंगित करना है। सर्वनाम देख लें, इसका विशेषण आप देख लें, ठीक है, विशेषण किस प्रकार के हैं, और परसर्ग आप देख लें, विभक्ति और परसर्गों का प्रयोग किस प्रकार का है इसमें।
आप इसकी क्रिया देख लें किस प्रकार की है, ठीक है, क्रिया किस प्रकार की इसमें प्रयोग की गई है, और आप इसमें देख सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें आप देख सकते हैं। फिर कुछ अलग अलग चीजें जैसे र का प्रयोग किस प्रकार हुआ है, र में हो गया है, ठीक है, और ए और औ का प्रयोग इस भाषा में विशेषकर कौन किस प्रकार से इसका परिवर्तन हुआ है उसको भी देखा जा सकता है। तो देखिए पहले इसका देखा जाए अगर इसकी विशेषताएं देखी संज्ञा में, तो ये जो इसकी संज्ञा है, संज्ञा के तीन रूप देखने को मिलते हैं इसमें, देखने को मिलते हैं। लेकिन जो दीर्घ रूप है संज्ञा का, जो दीर्घ रूप है संज्ञा का अवधी भाषा में वो विशेष रूप से देखने को मिलता है। जैसे कि आप शब्द देखेंगे अवधी भाषा के अंतर्गत, जैसे एक शब्द हाथी है तो हाथी को हथवा और हथौना, इस प्रकार के दीर्घ शब्दों में या दीर्घ रूपों में आप इसकी संज्ञा को देखेंगे, ठीक है। या मास्टर है जैसे शब्द, तो इसको मास्टरवा, या और आगे देखा जाए इसके विकृत रूप में तो मस्टरौना, मस्टरौना। इस प्रकार संज्ञा का दीर्घ रूप, वैसे तो संज्ञा के तीनों रूप मिलते हैं, लेकिन जो दीर्घ रूप है संज्ञा का वो विशेष रूप से देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट देखिए, अगर इसका सर्वनाम की बात करें तो सर्वनाम, देखिए संज्ञा के संदर्भ में अवधी भाषा इतनी मीठी भाषा है कि अगर आप देखें तो वैसे भी संज्ञा का विशेष रूप से देखा जाए तो अवधी भाषा में जब कभी आप किसी अवधी बोलने वाले व्यक्ति से मिलेंगे तो वहाँ क्या है, एक विशेष ट्रेंड सा है कि जैसे कोई अपने से छोटा है तो उनको इस तरीके से बुलाते हैं। जैसे मान लिया किसी का कोई नाम है बालक का, तो लड़का है तो उसको लड़कवा, इस प्रकार से संज्ञा का रूप है वहां लड़कवा। किसी बालक का कोई नाम है तो उसके पीछे वा लगा के उसको दीर्घ रूप उसका देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर देखें सर्वनाम की बात करें तो सर्वनाम जो है इसका वो आकारांत है, अर्थात जैसे इस प्रकार के शब्द हमार, आपरंत है, तोर, मोर, इस प्रकार के सर्वनामों का विशेष रूप से प्रयोग अवधी भाषा में देखने को मिलेगा। क्रिया किस प्रकार की है, देखिए तीनों क्रियाएं, जो वर्तमान की क्रिया है, भूतकाल की और भविष्यकाल की क्रिया है। तो जो वर्तमान की क्रिया है वो तय ध्वनि से, तो अंत में तय ध्वनि से, तय प्रत्यय से आप देख सकते हैं। कैसे, बाजत, चलत, बाजत क्या है, जैसे चलत, चलत राम, चलत श्री रामचंद्र, बाजत, बाजत पैजनिया, यानी कि त क्रियाएं जो है इस प्रकार से रही है, त बाजत, खीजत, आगे भी आप देखेंगे। और जो भूतकाल की क्रियाएं हैं, जो भूत के संदर्भ में बातें हैं, वो जैसे रहे, भय प्रत्यय से, जैसे कहले रहे, इस तरीके के शब्दों का प्रयोग अवधी भाषा के अंतर्गत होता है। भूतकाल में देखा जाए तो जैसे कह रहे हैं, कह रहे थे के संदर्भ में कहेंगे कहले रहे, या खाए भय, खाया, खाने के लिए जैसे खा चुके के संदर्भ में बात आएगी तो वह प्रयोग किया जाता है खाए भय। और भविष्य की क्रिया अगर देखा जाए तो है प्रत्यय। तो तीनों प्रत्यय, वर्तमान में ताध्वनि का प्रत्यय और भूतकाल में रहे भय प्रत्यय से और भविष्य में है प्रत्यय से आई है, होई है, है प्रत्यय, होई है वही जो राम रचि राखा, इस प्रकार की बातें हुई है, आई है, हुई है वही ना होई है, इस प्रकार भविष्य की क्रियाओं को आप होई है और आई है, है जैसे प्रत्यय, है जैसे प्रत्ययों के संदर्भ में आप देख सकते हैं। ठीक है, और अगर इसको देखा जाए आगे तो जो इसका विशेषण है, विशेषण यहाँ पे देखिए अविकारी है, अविकारी विशेषण देखने को मिलता है। विशेषण जैसे देखें आप विकारी और अविकारी। विकारी क्या है? जो बदल जाता है, अर्थात जो विशेषण संज्ञा के अनुरूप बदल जाए वो विकारी, और जो ना बदले वो अविकारी। अविकारी कैसे? इस प्रकार, जैसे कि जैसे पतला, जैसे पतला है, पतला तो पातर। अब ये अविकारी विशेषण है। कैसे? कि जैसे मान लिया स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, जैसे लड़का तो लड़कवा भी पातर और लड़की भी पातर, पातर। या और एक शब्द देखिए इसको समझने के लिए कि विशेषण किस प्रकार के प्रयोग अवधि में हुए हैं। विशेषण, अविकारी विशेषण कैसे प्रयोग हुआ है। जैसे निक एक शब्द है। देखिए भाषा को समझने के लिए आपको कहीं दूर नहीं जाना है, बहुत ज्यादा किताबें नहीं खोलनी है। भाषा के संदर्भ में भाषा समझने के लिए चाहे वो कोई भी भाषा हो, आप अपने आसपास में ही बहुत आसानी से समझ सकते हैं। जैसे आप ग्रुपिंग में रहते हैं, आप लोगों के साथ उठते बैठते हैं, तो आप देखेंगे कि अलग अलग प्रकार के लोगों से आप मिलिए, उनसे बात करिए और उन्हें समझने की कोशिश करिए, उनके देशज रूप को समझिए, तो आप आसानी से, चाहे वो भाषा अवधी हो या आगे चल के ब्रज भाषा हो या खड़ी बोली हो, आप बहुत आसानी से उसको डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे और उसकी बेसिक चीज़ों को, जो उसकी व्याकरणिक विशेषताएं हैं या ये कहिए जो उसकी साहित्यिक विशेषताएं, उनको बहुत आसानी से आप समझ भी सकते हैं।
और लिख भी सकते हैं, क्योंकि जब कोई व्यक्ति साधारण रूप से एक सामान्य बातचीत में बात करता है तो वो कई शब्दों पे आप अगर उसके गौर फरमाएंगे तो आप देख पाएंगे। जैसे एक शब्द अवधी में निक है, निक, तो निक एक ऐसा शब्द है जो जिसमें कि खाने के लिए भी निक का प्रयोग है, भोजन खाना भी निक, ठीक है, और स्त्रीलिंग में लड़की भी निक, निक मतलब अच्छा। ये ऐसे प्रयोग हैं जो आप देशज रूप से देख सकते हैं। खाना निक, और लड़का वो भी निक, और लड़की वो भी नीक, मतलब नीक है, नीक हवा, लड़की भी है नीक, लड़का भी है नीक, और भोजन भी है नीक। तो ये क्या है? ये अविकारी विशेषण है, ये बदल नहीं रहा है। आप और विशेषण देख सकते हैं इसके किस प्रकार से। आप इस भाषा को पहचानने के लिए विशेषण के आधार पर बहुत आसानी से आप अवधी भाषा को समझ सकते हैं। इसकी मिठास को आप देख सकते हैं कि किस प्रकार जो खड़ी बोली में और अवधी भाषा का जो मूल अंतर है वो इसकी मिठास का अंतर है। किस प्रकार इन शब्दों ने के विशेषण से इस भाषा में चार चांद लगे हैं, आप इसको आसानी से देख सकते हैं। जैसे एक आप ले लीजिए, जैसे सांवला है, हाँ सांवला शब्द है, जैसे सांवला, तो सांवर, सांवर लड़की भी है और लड़का भी है। देशज भाषा में कि लड़का सांवर भैल, लड़कियों सांवर है, तो लड़का भी सांवर और लड़की भी सांवर, अर्थात ऐसे शब्दों का प्रयोग हुआ है, ऐसे विशेषणों का प्रयोग अवधी भाषा के अंदर किया जाता है जिसमें जो कि अविकारी विशेषण है, अर्थात जिनका रूप नहीं बदलता। अगर और बातचीत करें परसर्ग और विभक्तियों की, तो जो परसर्ग और विभक्तियां हैं वो मोही <coughs> सॉरी तुम्ही और हेतु जैसे शब्दों को आप परसर्गों के आधार पर भी देख सकते हैं, जिनके वाक्य हैं अवधी भाषा के वो ऐसे शब्दों पर समाप्त होते हैं। या और इया, देखिए या का रूप और वा का रूप आप देखें तो अवधी भाषा के शब्दों में या में परिवर्तन या का हो जाता है और वा का परिवर्तन उआ में हो जाता है। जैसे कि या का परिवर्तन या में आप देखिए, ये शब्द है सियार, शियार, तो शियार का परिवर्तन आप देखिए सियार, ठीक है। या जैसे प्याज एक शब्द होता है प्याज, आप इसका परिवर्तन अवधी में देखिए पियाज, पियाज।
पियाज, इस तरीके से, ठीक है। कहीं कहीं अब वा शब्द देखिए, ये उआ शब्द में बदल जाता है। जैसे द्वार है, दरवाजा, द्वार, तो शब्द मूल होता है द्वार, लेकिन ये हो जाएगा दुआर, दुआर पे, ठीक है। और परिवर्तन देखिए, छह का, छह क्षत्रिय का परिवर्तन छह और खा में हो जाता है। जैसे कि पक्षी, पक्षी तो पक्षी का परिवर्तन पक्षी, ठीक है, पक्षी का परिवर्तन पक्षी। और क्रोधी का परिवर्तन जैसे आप देखेंगे कोही। इसी प्रकार एक और मूल परिवर्तन है री का री में परिवर्तन, जैसे कि ऋण है, ऋण, तो ये परिवर्तन हो जाएगा ऋण, ऋण में परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। तृण है, तृण, इसका परिवर्तन हो जाएगा तिन का तिन, ठीक है। इस प्रकार के परिवर्तन। एक और मूल परिवर्तन है ए भाषा, ए का आई में परिवर्तन, ए का आई में परिवर्तन, जैसे कि पैसा, आप देखिए पैसा, तो अवधी में पैसे का इस्तेमाल, इस शब्द का प्रयोग अवधी में किस प्रकार परिवर्तन होता है, पैसा, पैसा नहीं पैसा, ठीक है। या कैसा, एक वर्ड होता है, जैसे आप शब्द देखिए, पकड़िए शब्दों को, कैसा, तो कैसे का क्या रूप बदल जाएगा यहाँ पे, ए का आई, तो ए का आई कैसे हो जाएगा, जैसे यहां हुआ पैसा तो ये हो जाएगा कैसा, कैसा है, कैसे हो भैया, इस प्रकार का, ठीक है। जैसे कैसा को अब खड़ी बोली में अगर उसको देखें तो कैसे हो, कैसे, कहीं आपको हरियाणवी में मिलेगा कैसे, वो बोलते हैं ना कैसे हो, कैसे, और यहां आप कैसे देखेंगे कैसा। दीर्घीकरण भी है, ठीक है, दीर्घीकरण है शब्दों का, संज्ञा की तीसरी, देखो दीर्घीकरण कैसे है ना, आप ये देखिए कैसा, पैसा, इस प्रकार ए का आई आप देखेंगे, जो ए शब्द है, जहां जहां भी ए शब्द आप कहीं पकड़ के देखिए, कुछ शब्दों को अपने मस्तिष्क में लाइए, जहां ए है अवधी भाषा में वहां उसको ई बिठाते जाइए। इस प्रकार का उच्चारण और प्रयोग अवधी भाषा के साहित्य के स्तर पर भी देखने को मिलता है। ए का आई में परिवर्तन, ए का आई में परिवर्तन। और देखें तो ये जो या है, या का जा में परिवर्तन, या का जा में परिवर्तन हो जाता है, वो किस प्रकार है देखिए।
जो या है उसका जा में परिवर्तन हो जाता है अवधी में। जैसे वर्ड होता है यशोदा, ये बदल जाएगा। अगर आप अवधी में किसी से बात करेंगे तो वो यशोदा नहीं, जशोदा, जसोदा, ठीक है। या का परिवर्तन जय में आप देखते हैं। कार्य, ठीक है, तो कार्य नहीं, अवधी में आप हमेशा सुनेंगे कारज, जा में परिवर्तन, ठीक है। धैर्य, धीरज, धैर्य का धीरज। तो जो या तत्व है, जो या है, इसका जा में परिवर्तन आप देखेंगे। एक और परिवर्तन है जो कि ला का रा में परिवर्तन हो जाता है। अवधी भाषा के अंतर्गत ला को आप रा में परिवर्तन कैसे? जैसे जल गया, कहते हैं ना जल गया, जलन, तो जल नहीं गया, जर गया, जर गया, जर गया, ठीक है, जर जाता है, जर गया। दूसरा जैसे दाल शब्द है, अवधी में इसका रूपांतरण किस प्रकार से हो रहा है? दार, दाल नहीं, अवधी में दार। इस प्रकार जैसे फल, तो क्या हो जाएगा? फर, फल का फर। इस प्रकार का परिवर्तन साहित्यिक रूप से आप देखें तो अवधी में परिवर्तन आपको देखने वाला है। जैसे ड़ा का परिवर्तन भी आप देख सकते हैं, ड़ा का परिवर्तन रा में, जैसे सड़ बोलते हैं ना, सड़ गया, तो अवधी में सड़ गया नहीं, सर गया। पड़े हो, पड़ा है, पड़ गए, कहते हैं ना पड़ गए, पड़े हैं नहीं, पर गए, पर गए, पर, ठीक है। तो इस प्रकार की चीजें हैं जो कि साहित्यिक रूप से इसमें देखी जाती हैं। हिंदी भाषा के इस खंड में जो अवधी भाषा है, इस पर बीपीएससी के संदर्भ में जो प्रश्न है सामान्यतः वो आएगा कि भाई इसकी जो अवधी भाषा है इसका साहित्यिक विशेषताएं क्या हैं, साहित्यिक विकास किस प्रकार का है और इसकी विशेषताएं क्या है। तो आप अगर लॉन्ग क्वेश्चन बन के आता है कि साहित्यिक विशेषताएं बताइए और इसकी अवधी भाषा की विशेषताएं बताइए, तो अवधी भाषा की अगर विशेषताएं आती हैं तो ये सारी चीजें आपको कोड करनी है। और अगर प्रश्न केवल साहित्यिक विशेषताओं का आता है तो केवल आप फिर उसकी एक विकास यात्रा को बताएंगे कि कैसे इस प्रकार किस क्षेत्र से इसका जन्म माना जाता है, उद्भव इसका कहाँ से है, ठेठ जो इसके सूफी भक्ति काल के अंतर्गत जो सूफी हुए हैं, सूफी काव्य प्रेमाश्रयी शाखा के अंतर्गत जो काव्य रचनाएं की गई हैं उनमें किस प्रकार से जो है उनमें अवधी भाषा देखने को मिलती है। उससे पहले प्राकृत पैगलम और अशोक के अभिलेखों में भी इसके कुछ तत्वों को देखा गया है। इसके बाद आप बता देंगे कि किस प्रकार से जो है आगे चल के रामचरितमानस के में तुलसीदास जी और अन्य कवियों का भी है, लेकिन अन्य कवि क्यों तो है, अन्य कवियों ने भी अवधी भाषा में काफी चीजें लिखी हैं। लेकिन देखिए जब एक विशाल वृक्ष खड़ा होता है तो जो छोटे मोटे पेड़ पौधे होते हैं वो उनकी गणना नहीं की जा सकती है, या यूं कहिए कि जब चंद्रमा चमकने लगता है तो तारे दिखाई नहीं देते। वही बात रामचरितमानस में तुलसीदास जी के संदर्भ में है कि जब तुलसीदास जी के रामचरितमानस की बात होती है तो जो अन्य साहित्यकार हैं जिन्होंने और साहित्यकारों ने भी अवधी भाषा का प्रयोग करते हुए साहित्य की रचना की है, किंतु वे इसी प्रकार से हैं कि रामचरितमानस का खुद में इतना विशाल प्रभाव है और तुलसीदास जी का व्यक्तित्व इतना विराट है, वो इतनी परिष्कृत और संतुलित और मीठी और लोकमानस के आधार पर इस प्रकार की भाषाओं का उन्होंने प्रयोग किया है, इस प्रकार के साहित्य को उन्होंने रचा बसा बनाया, इस प्रकार की रचना हुई जिसको स्वयं में 2 साल 7 महीने का समय जिस रचना को लिखने में लगा, इतना विशाल समय अपने आप में जो लिया गया, तो वो स्वयं में इतना विराट उसका स्वरूप है कि अन्य साहित्यकार होते हुए भी आप इसको कोट कर सकते हैं कि इतना विराट स्वरूप रामचरितमानस का और स्वामी तुलसीदास जी का रहा कि अन्य साहित्यकारों ने भी हालांकि अवधी भाषा में साहित्य को रचा, लेकिन वो इसी प्रकार रहा कि इतना विशाल व्यक्तित्व होने के कारण तुलसीदास जी का उन कवियों की चर्चा नगण्य हो गई या कहिए ना के बराबर वो कवि माने जाते हैं। हालांकि उनका साहित्यिक योगदान है, किंतु अगर देखा जाए तो रामचरितमानस रचना और तुलसीदास जी के व्यक्तित्व के सामने वे बहुत छोटे और बौने दिखाई पड़ते हैं। तो ये हमारी बातचीत थी। देखिए रामचरितमानस की बात पूरी हुई कि किस प्रकार अवधी भाषा का विकास साहित्यिक रूप से कैसे हुआ, तो देखा जाए तो परिष्कृत रूप अवधी भाषा का जो है वो यही हम रामचरितमानस में ही देखते हैं और रामचरितमानस को ही आधार बनाना चाहिए। तो आज हमारा अगर प्रश्न इस पे बनता है तो इसको मुझे लगता है कि एक छोटा सा आपके सामने ये है, बाकी अगर इस पे इसी प्रकार की 2-4 क्लासेस अगर हो जाए तो अवधी भाषा से तो कोई प्रश्न आपका नहीं छूटेगा। हालांकि इसमें भी पर्याप्त सामग्री है, तो अगली क्लास में हम लोग मिलेंगे और तब तक के लिए आप लोगों ने इस क्लास को बहुत ध्यान से सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।